Hello everyone, welcome to this amazing platform of our channel PANACEA for COMPETITIVE EXAMINATIONS and I am Piyush. तो आपका भी AAI ATC का 25 March का Shift 2 का जो एग्जामिनेशन है कंप्लीट हो चुका है। तो यहाँ पर हम सीधा टू द पॉइंट बात करते हैं आपके कहाँ से क्वेश्चंस आ रहे हैं। और पैटर्न तो देखो बिल्कुल पूरा चेंज हो गया है, ये तो आपको पता चल गया होगा। सुबह के टाइम पे थोड़ा सा थोड़ा सा क्या काफ़ी पैटर्न चेंज हो गया और उसके ही बेसिस पे अभी भी आपका पैटर्न चल रहा है। और दो तीन चीज़ें और अभी डिफरेंट देखने को मिली हैं फिजिक्स में और मैथ में तो आपका सेम टू सेम जैसा शिफ्ट 1 का था वैसे ही शिफ्ट 2 का देखने को मिला है। फटाफट से अब मैं देखो आपको यहाँ पे क्या बताने वाला हूँ, जिनका आगे आने वाले शिफ्ट में एग्जामिनेशन है उनको तो मैं देखो जो टॉपिक्स यहाँ पे बता रहा हूँ ना उनको बहुत अच्छे से अभी जाकर के जितना भी टाइम हो आपका शिफ्ट 3 में एग्जाम हो चाहे आपका कल एग्जाम हो उसे अच्छे से रिवाइज कर लेना, ठीक है। और जिनका हो गया है वो तो खैर अब देख लो आपका क्या कैसा क्या हम देखते हैं यहाँ पे क्या चीज़ें हो सकती हैं, ठीक है। फटाफट से सेशन को शुरू करते हैं। देखो यहाँ पर सबसे पहले मैं आपसे बात करूंगा जो टेक्निकल का पोर्शन है आपका, यानी कि फिजिक्स और मैथ्स का, यहाँ पर आपको क्या चीज़ें देखने को मिली हैं और जो भी यहाँ पर बताता जाऊँ वो अच्छे से आप यहाँ पे नोट डाउन कर लेना अपने पास में, ठीक है। फिजिक्स की बात करूंगा सबसे पहले। फिजिक्स में देखो आपका जो वेव ऑप्टिक्स और रे ऑप्टिक्स है कुछ नहीं पूछा जा रहा है इससे, तो इसको आप यहाँ पर साइड में रख सकते हो या फिर जितना भी पढ़ा है रिवाइज तो आपने कर ही लिया होगा, ये आपने अच्छे से पढ़ा होगा, लेकिन यहाँ से क्वेश्चंस नहीं आ रहे हैं। वेव ऑप्टिक्स से एक भी क्वेश्चन नहीं आया, रे ऑप्टिक्स से एक से दो क्वेश्चन देखने को मिले हैं बस, ठीक है, वो भी नॉर्मल टाइप के। इसके बाद अगर मैं आपसे बात करूं मैक्सिमम क्वेश्चंस कहाँ से आ रहे हैं, तो इलेक्ट्रोस्टैटिक्स, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स से भर भर के क्वेश्चंस आ रहे हैं। तो इलेक्ट्रोस्टैटिक्स अगर आपने अभी तक नहीं किया है रिवाइज तो बहुत अच्छे से रिवाइज कर लो। जैसे कि इसमें से अगर मैं क्वेश्चंस की बात करूं तो आपकी साइक्लोट्रॉन की इक्वेशन देखने को मिली, ठीक है, साइक्लोट्रॉन की जो इक्वेशन है उससे क्वेश्चन यहाँ पर आया है। इसके अलावा velocity of electron, velocity of electron in circular orbit, ठीक है, यानी कि सर्कुलर ऑर्बिट में जो आपका इलेक्ट्रॉन मूव करता है उससे आपका क्वेश्चन यहाँ पर देखने को मिला। और इसके बाद अगर मैं आपसे बात करूं तो किरचॉफ लॉ से भी यहाँ पर क्वेश्चंस आए हैं, ठीक है, एक दो क्वेश्चन जो है किरचॉफ लॉ से भी देखने को मिले हैं, तो कम से कम केवीएल केसीएल तो अच्छे से देख करके जाना, ठीक है, वहां पर ये सब पंगा मत कर देना केवीएल केसीएल का, तो किरचॉफ लॉ देख करके जाओ। और इसके अलावा properties of EM waves, properties of EM wave से क्वेश्चंस आ रहे हैं, ये अच्छे से करके जाना, ठीक है, प्रॉपर्टीज ऑफ ईएम वेव्स ये आप करके जाएंगे। इसके अलावा और कहाँ से क्वेश्चंस आए हैं आपके, तो मैग्नेटिज्म से क्वेश्चंस आ रहे हैं, ठीक है, फिजिक्स में आपका मैग्नेटिज्म हो गया, यानी कि इन्होंने बाकी का जो आपका थर्मल अर्मल वाला पोर्शन है ना वो सब तो छोड़ रखा है, बस मुद्दा क्या चल रहा है इनका कि मेन मेन जो टॉपिक्स हैं जो आपके पहले आते थे वो इन्होंने छोड़ दिए हैं, जो नहीं कवर करते थे ये वो इन्होंने दे रखे हैं, ठीक है। बात क्या है कि इन्होंने जो बीच में आपका सिलेबस फ्लैश आउट किया था ना वहीं से सारे के सारे क्वेश्चंस आ रहे हैं, तो आप ये तो नहीं बोल सकते हो कि सिलेबस से नहीं आया, ठीक है। अब उन्होंने डिलीट कर दिया सिलेबस, वो उनकी जो भी स्ट्रेटजी रही हो, ठीक है। फिलहाल यहाँ पे देखो बाकी थर्मल से यहाँ पे थर्मोडायनामिक्स से, थर्मोडायनामिक्स से जो है एक दो क्वेश्चंस देखने को मिले हैं, वन टू टू क्वेश्चन, ठीक है। इसके अलावा आपका काइनेटिक्स हो गया, काइनेटिक्स से क्वेश्चंस आए हैं। और हाँ जो आपका मोशन है, मोशन मोशन अच्छे से करके जाना, मोशन से क्वेश्चंस आ रहे हैं। मुझे तो ऐसा लग रहा है इन्होंने इलेवन ट्वेल्थ उठा करके दे दी है। मोशन में आपका जो फ्रिक्शन है, फ्रिक्शन से क्वेश्चंस देखने को मिले चार पांच, ठीक है, फ्रिक्शन से चार से पांच क्वेश्चंस जो है देखने को मिले हैं, तो ये आप अच्छे से रिवाइज करके जाएंगे, ठीक है ना। बात समझ में आ रही है सभी को? चलो अब मैं यहाँ पर अगर आपसे बात करूं कि और क्या क्या बचता है आपका, एक बार मैथ को देखते हैं, ठीक है। ये आपके मेन मेन टॉपिक्स थे जो फिजिक्स के पूछे गए, मैंने क्वेश्चंस भी कुछ बता दिए हैं, तो इतना तो आप फिजिक्स में एटलीस्ट अब रिवाइज कर लो, ठीक है, इतना ही कर पाओगे, इससे ज्यादा कर भी नहीं पाओगे। और अब फटाफट से मैथ का देखते हैं, सीधा टू the point बात करते हैं। तो यहाँ पर हम आ जाते हैं इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स का जो सेक्शन है। वैसे इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स इसको कहना नहीं चाहिए, इन्होंने इंजीनियरिंग शब्द का जो है अपमान होगा अगर मैं यहाँ पे इंजीनियरिंग लिख दूंगा, क्योंकि जो आपके इंजीनियरिंग मैथ की जान होती है कैलकुलस, कैलकुलस यहाँ पे देखने को बिल्कुल नहीं मिली, ठीक है। इसके अलावा आपका अगर मैं बात करूँ लीनियर अलजेब्रा, लीनियर अलजेब्रा देखने को नहीं मिली, मैट्रिक्स आपका देखने को नहीं मिला, न्यूमेरिकल मेथड आपका देखने को नहीं मिला, ठीक है। इसके अलावा आपका डिफरेंशियल इक्वेशन जो होती है देखने को नहीं मिली, बस वो जो पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन के क्वेश्चंस होते हैं वो एक आधा दो देखने को मिले हैं। तो मतलब जो इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स का नाम है ना वो तो यहाँ पे डूब गया, ठीक है। बस मैथमेटिक्स का देखते हैं यहाँ पे क्या चीजें आई हैं। देखो भर भर के क्वेश्चन, सबसे ज्यादा क्वेश्चंस आए हैं आपके यहाँ पर प्रोबेबिलिटी से। किससे आए हैं? प्रोबेबिलिटी से और आपका पीएनडीसी से। किससे आए हैं? प्रोबेबिलिटी और पीएनसी से। ये आपको कैसे भी करके जाना है, अगर आप एग्जाम देने जा रहे हो तो इसको बिना देखे तो मत जाना, ठीक है। अब इसे आपको अच्छे से रिवाइज कर लेना है। इसके अलावा फिर आपका आता है वेक्टर स्पेस। वेक्टर स्पेस आपको बहुत अच्छे से करके जाना है। इवन अगर आपने कुछ भी नहीं पढ़ा है तो एटलीस्ट इलेवेंथ क्लास की एनसीईआरटी के फॉर्मूले तो देख करके जाना, ठीक है। क्या करोगे? इलेवेंथ क्लास की एनसीईआरटी के फॉर्मूले देख करके जाना। समझ में आ रही है बात? क्योंकि इलेवेंथ क्लास में है आपका वेक्टर स्पेस। अब इन्होंने ट्वेल्थ से तो और ट्वेल्थ इवन इन्होंने इंजीनियरिंग मैथ तो छोड़ो, इन्होंने ट्वेल्थ की मैथ भी नहीं दी है, ठीक है, क्योंकि ट्वेल्थ की मैथ में होता है आपका इंटीग्रेशन डिफरेंशिएशन अच्छे से, वो सब नहीं दिया। और इसके अलावा आपकी थ्री डी ज्योमेट्री बहुत देखने को मिली है, ठीक है। थ्री डी ज्योमेट्री वो समझ रहे हो ना, ये सब वेक्टर स्पेस ये सब खैर जुड़े जुड़े चीजें हैं, तो ये सब देखने को मिला है। प्रोबेबिलिटी हो गया आपका, परमुटेशन हो गया, ये सब आपको मैथ्स में, मतलब अगर मैं आपसे बात करूँ ना तो मैथ में यही तीन चीजें जो है डोमिनेट कर रही हैं, इसके अलावा तो ज्यादा चीजें कुछ दिख भी नहीं रहा है, ठीक है। Vector vector and straight lines हो गई, वही इलेवेंथ वाली चीजें है ना, वेक्टर एंड स्ट्रेट लाइन तीन चार चैप्टर है वो टोटल, तो वही उनके आप फॉर्मूले देख करके जाओ एटलीस्ट, ठीक है। अगर आप मैथ में फॉर्मूले भी करके जाते हो ये इलेवेंथ क्लास वाले, तो उसमें आपके अराउंड पाँच से छह क्वेश्चन तो आराम से हो जाएंगे। ऐसा नहीं है क्वेश्चन बहुत डिफरेंट है, बात क्या है ना, उन्होंने टॉपिक चेंज किए हैं, बट जो टॉपिक में वो क्वेश्चंस है ना, वो क्वेश्चंस ज्यादा टफ नहीं है, तो उन्हें आप आराम से टैकल कर सकते हो। बात समझ में आ रही है, क्लियर हुआ? तो यहाँ पे जो है आपका मैथ का और जो अपना फिजिक्स का सेक्शन है ये मैंने ऑलमोस्ट बता दिया है। अब देखो एक आधा चीजें और बताता हूँ। तो आपका देखो काइनेमेटिक्स में यहाँ पे फिजिक्स में ना काइनेमेटिक्स से ग्राफ वाले क्वेश्चंस भी आ रहे हैं, तो आप वो भी देख करके जा सकते हो। जैसे इलेवेंथ क्लास की जो आपने फिजिक्स पढ़ी होगी ना, उसमें वीटी ग्राफ होता था, है ना, वेलोसिटी और टाइम का ग्राफ होता था, एक्सेलरेशन और फिर फोर्स वहां से हमसे पूछते थे, तो इस टाइप के ग्राफ वाले क्वेश्चंस देखने को मिले हैं। और फिर अगर आपसे मैं बोलूँ तो मैग्नेटिक फील्ड, मैग्नेटिक कॉइल है आपकी, उसके बीच में आपको मैग्नेटिक फील्ड फाइंड आउट करनी है सेंटर पे, ठीक है। इस टाइप के क्वेश्चंस काफी आए, तो आप इनको रिवाइज करके जा सकते हो, ठीक है। अब मैं आपसे यहाँ पर फटाफट बात करूंगा जीके वगैरह के क्वेश्चंस कहाँ से आ रहे हैं, कैसे आ रहे हैं। तो जीके में जो मेनली करंट अफेयर है वो आपका 2020 को देखने, 2020 का आ रहा है, ठीक है। करंट अफेयर्स के जो क्वेश्चंस हैं वो हमें 2020 के देखने को मिल रहे हैं मोस्टली, ठीक है। फिर अगर मैं आपसे यहाँ पर बात करूँ और कुछ क्वेश्चंस की, है ना, जो कुछ क्वेश्चंस आए हैं वो भी मैं आपको दो चार बता देता हूँ जो कि बच्चों ने बताए हैं।
देखो यहाँ पे एक आपका पूछा गया था कि oldest nuclear, oldest nuclear reactor आपका कौन सा है, ओल्डेस्ट न्यूक्लियर रिएक्टर। तो ये जो वैसे क्वेश्चंस मैं आपको बताऊं, ये जितने भी क्वेश्चंस आ रहे हैं ना, ये सब अभी जो आपके 2020 में एग्जाम्स हुए हैं ना, 2020 में ये एनटीपीसी वाले एग्जाम्स हुए हैं, उसके मैंने एनालिसिस बहुत सारे कराए थे, तो उन सब में ये क्वेश्चंस आ रखे हैं, ठीक है। ओल्डेस्ट न्यूक्लियर रिएक्टर हो गया, न्यू ओल्ड आपका न्यूक्लियर रिएक्टर हो गया, तो ये सब जो चलते फिरते क्वेश्चंस है ना वो अभी वाले आ रहे हैं। और अगर मैं इसकी बात करूँ आपसे, ओल्डेस्ट पावर प्लांट है अपना तारापुर पावर प्लांट जो कि महाराष्ट्र में है, ठीक है। तो ये इस टाइप के क्वेश्चंस आ रहे हैं। और आपका एक क्वेश्चन आया था 2011 के सेंसस के ऊपर कि अपना सबसे ज्यादा लिटरेसी, हाईएस्ट लिटरेसी रेट का स्टेट कौन सा है, है ना। तो ये आपका महाराष्ट्र, केरला हो जाएगा आई थिंक, है ना। तो ये इस टाइप के क्वेश्चंस हैं। बाकी जीके क्वेश्चंस देखेंगे। एक बार मैं आपको रीजनिंग का और बताता हूँ। रीजनिंग में देखो ये टॉपिक्स आपको करके जाने ही जाने हैं, अगर आपने अभी तक नहीं किया तो करके जाओ अच्छे से। कोडिंग डिकोडिंग हो गया, कोडिंग डिकोडिंग से बहुत क्वेश्चंस आ रहे हैं, तो आपको बेसिकली लेटर के नंबर पता होने चाहिए और थोड़ा सा दिमाग चलाओगे हो जाएगा। फिर रहा पजल, तो पजल आपका आ रहा है, थोड़ा सा टाइम टेकिंग है बट पजल आ रहा है आपका सर्कुलर वाला, सर्कुलर सेटिंग अरेंजमेंट जो होता है ना उस टाइप का, क्लियर है। इसके बाद में आपका मिरर एंड वाटर इमेजेस आ रही हैं, तो ये तो आप एग्जाम में भी जाके कर ही लोगे, ठीक है। मिरर एंड वाटर इमेजेस, नहीं तो दो चार क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करके चले जाना, हो जाता है। फिर आपका डायरेक्शन एंड डिस्टेंस हो गया, डायरेक्शन सेंस जो होता है ना, डायरेक्शन वाला, डायरेक्शन वाले क्वेश्चंस आ रहे हैं, अच्छे सॉल्व करना, थोड़ा सा घुमाने वाले आ रहे हैं ये, और दो तीन बच्चे फंसे भी हैं इसमें, तो ये अच्छे से देख करके जाना। मिसिंग नंबर सीरीज आपकी यहाँ से आ रही है, ठीक है, मिसिंग नंबर सीरीज। और क्लॉक कैलेंडर अभी तक देखने को नहीं मिला है, अगर आपने अभी तक क्लॉक कैलेंडर नहीं पढ़ा है तो उसका बेसिक फॉर्मूला पढ़ लेना, क्लॉक वाले का जो एंगल वाला फॉर्मूला होता है, और कैलेंडर वाले में आप क्या करो कि कैलेंडर वाले में जो बेसिक डेट निकालने का तरीका होता है वो देख लेना, बाकी आ तो नहीं रहा है, ठीक है। इसके अलावा बात करते हैं इंग्लिश की। तो इंग्लिश, इंग्लिश में देखो भाई, इंग्लिश में तो वही है आपका कि फर्स्ट वाली शिफ्ट में एंटोनिम ज़्यादा आए थे, इस बार आपके सिनोनिम ज़्यादा जो है देखने को मिले हैं। और इसके अलावा आपका वन वर्ड सब्सटीट्यूशंस आए हैं वो कैब से, और आपका नरेशन एंड वॉइस तो आ ही रहा है कॉन्टिन्यूसली, है ना, नरेशन एंड वॉइस हो गया। फिर आपका पैसेज हो गया, पैसेज 3 से 5 क्वेश्चंस का आ रहा है। इसके अलावा आपका जो रहता है ये रीअरेंजमेंट वाला सेक्शन, ये देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो इंग्लिश में कुछ खास है नहीं। वैसे मैं अगर आपसे बात करूँ ना, जो बच्चे बोल रहे हैं पेपर बहुत हार्ड था, एक बात थोड़ा सा हम समझते हैं, आगे चल के मैं आपको ये भी बात, इसके ऊपर ही बात करूंगा कि बच्चे बोल रहे हैं बहुत टफ पेपर था, ऐसा था वैसा था। देखो यहाँ पर आपका इंग्लिश का हो गया, और मैथ्स के सेक्शन की अगर बात करूँ तो मैथ्स में भी कुछ डिफरेंट है नहीं। जो आपका क्वांट्स वाला सेक्शन होता है, एवरेज का एक क्वेश्चन आपका सुबह में भी आया था, एवरेज का एक क्वेश्चन अभी भी आया, अच्छा क्वेश्चन है, मतलब अच्छे लेवल का क्वेश्चन आ रहा है, थोड़ा सा कैलकुलेटिव ही है। और इसके अलावा आपका ज्योमेट्री से क्वेश्चन आ रहे हैं थोड़े से, ठीक है, एक आधा क्वेश्चन शायद ज्योमेट्री से भी देखने को मिला। और इसके अलावा आपका जो टाइम एंड वर्क हो गया, फिर आपका बोट एंड स्ट्रीम हो गया, ठीक है, यहाँ से मतलब ऐसे मिला के आपके कुछ बेसिक बेसिक से क्वेश्चंस आ रहे हैं, इसमें ज़्यादा वेरिएशन है नहीं, वही सुबह वाला है, तो सुबह वाली वीडियो देख लेना, उसमें जो टॉपिक्स बताए थे वहीं से इसमें देखने को मिले, ज़्यादा हम टाइम वेस्ट नहीं करेंगे एक्स्ट्रा बातें करके, ठीक है। चलो ये सब बातें हो गई। अब मैं आपको एक बात यहाँ पर लास्ट नोट पे बोलना चाहूँगा जो अब देखो पेपर ना आपका, अगर मैं आपसे बात करूं लिटरली आप खुद से सोचना, पेपर जो था वो टफ नहीं था, ठीक है, पेपर टफ नहीं था, बट it was unexpected, है ना, अनएक्सपेक्टेड था। और बात क्या है कि यूट्यूब पे सभी ने जो है हमने या फिर जो जो भी हम तैयारी करते हैं ना वो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के अकॉर्डिंग करते हैं, बट जो इनका सिलेबस था इन्होंने जो बीच में अपना फ्लैश किया था फिर उन्होंने डिलीट कर दिया, ये उनकी गलती है। बट स्टिल बच्चों ने भी उस पर फिर ध्यान नहीं दिया कि अगर उन्होंने सिलेबस डाला है तो उस पर फिर बच्चों ने भी ध्यान नहीं दिया, और जो मेंटर्स वगैरह हैं या फिर मैं अपनी भी बात करूँ लिटरली तो मैंने भी उस पर इतना ज़्यादा फोकस नहीं किया, तो ये हमारी गलती थी। अब ये आप जो भी बोलो, लेकिन क्वेश्चंस इतने टफ नहीं है, ठीक है। अगर आप पेपर के क्वेश्चंस को देखोगे तो क्वेश्चंस इतने टफ नहीं है। अगर मैं बात करूं इलेक्ट्रोस्टैटिक्स के या फिर जो भी इलेवन ट्वेल्थ लेवल के ही क्वेश्चंस आ रहे हैं, ठीक है, तो पेपर टफ नहीं है, बट it is unexpected. तो कट ऑफ जो है आपकी कम जाएगी, ठीक है, कट ऑफ जो है मिनिमम जाएगी, क्योंकि अब देखो आप एक बात सोचो, अगर सब लोगों ने सेम लेवल पर तैयारी करी है तो कहीं ना कहीं आप सब एक ही जगह खड़े हो ना, ठीक है, सबने नहीं पढ़ा है, जब सारे लोग इतने चिल्ला रहे हो नहीं पढ़ा नहीं पढ़ा नहीं पढ़ा तो नहीं पढ़ा है, ठीक है, तो उसमें इतना ज़्यादा टेंशन नहीं लेनी। बाकी आप आगे के लिए तैयारी करो, उसके लिए इतना परेशान मत हो, रोके मत बैठो, ठीक है। मेरी बात समझ में आ रही है? बहुत सारे लोगों को लगेगा सर ऐसे कैसे बात है, बट मुझे पता है, ठीक है, आपने तीन मंथ तो जिन बच्चों ने सीरियसली मेहनत करी है, जो चीज़ें पढ़ी हैं वो नहीं देखने को मिली, तो उनका तो वो टाइम वेस्ट हो गया। बट ऐसा मत सोचो, आप ये सोचो आपने वो चीज़ें सीख कर किया, उसे अपने ऊपर इन्वेस्ट किया उस टाइम को, ठीक है, क्या किया उस टाइम को आपने इन्वेस्ट किया, आपने चीज़ें को सीखी हैं, ठीक है, तो आगे उनको और बढ़ाओ, क्लियर है। तो खैर अब यहीं पर सेशन को एंड करूंगा। Thank you so much, God bless you all, take care and bye bye.